अस्सलामुअलैकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम लोग सेकंड सितंबर के Mdcat को डिस्कस करेंगे। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है एसिड प्रेजेंट इन वाइन, इसके वाइन के अंदर हमारे पास कौन सा एसिड होता है? Acetic acid, formic acid, tartaric acid या ब्यूटायरिक एसिड। वाइन के अंदर हमारे पास बहुत सारे एसिड्स होते हैं, लेकिन मेजर जो मेजर एसिड्स होते हैं वो हमारे पास टार्टेरिक एसिड्स और, और मैलिक एसिड होता है। यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन में टार्टेरिक एसिड है, तो राइट ऑप्शन क्या होगी? चार्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है choose the most basic oxide के इनमें से सबसे ज़्यादा बेसिक ऑक्साइड हमारे पास कौन सा होगा? एस एन ओ टू। आपने ऑक्साइड्स का जब आप ट्रेंड पढ़ते हैं तो आप ये देखते हैं कि जब आप left to right in periodic table move करते हैं तो हमारे पास ट्रेंड होता है बेसिक से, और बेसिक ऑक्साइड जो होते हैं वो एसिडिक ऑक्साइड में कन्वर्ट होना शुरू हो जाते हैं, यानी जो नॉन मेटल्स होते हैं वो एसिडिक ऑक्साइड्स बनाते हैं और जो मेटल्स होते हैं वो बेसिक ऑक्साइड्स बनाते हैं। और आपको प-, पता है कि जो अल्कली मेटल्स हैं वो स्ट्रॉन्ग बेसिस हैं as compare to alkaline earth metals. तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि एस एन और एस आई ये तो हमारे पास चले ही उस तरफ एसिडिक ऑक्साइड्स में जा रहे हैं फोर्थ ग्रुप में, नॉन मेटल्स में। इसके अलावा हमारे पास मेटल्स में हमारे पास है मैग्नीशियम ऑक्साइड और एन ए टू ओ। अब मैग्नीशियम हमारे पास अल्कलाइन अर्थ मेटल है और सोडियम हमारे पास अल्कली मेटल है। तो अल्कली मेटल के जो ऑक्साइड्स होंगे वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होंगे, मोस्ट ज़्यादा बेसिक होंगे as compare to alkaline. So right option is Charlie. Next question हमारे पास है टू, ये एक ये लॉजिकल रीजनिंग का क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन था। देखें, two donkeys are fighting with each other, one with large horns and one with small horn, which one will be the injured most. कि दो गधे आपस में लड़ रहे हैं, एक के जो सींग बड़े हैं दूसरे के सींग छोटे हैं, तो किसको ज़्यादा चोट आएगी? अब आपने इसमें ये देखना था कि जो गधा होता है उसके तो सींग ही नहीं होते, तो इसमें हमारे पास ऑप्शन क्या आ जानी थी? नन। ये लॉजिकल रीजनिंग का क्वेश्चन था, मतलब कोई भी ये नहीं था कि आपने सोचना था कि किसको चोट लगी किसको नहीं, सिर्फ सिंपल आपने स्टेटमेंट को समझना था और आपको इसका आंसर मिल जाना था। राइट ऑप्शन हमारे पास क्या आ जाएगा? डेल्टा, डोंकी जो गधे होते हैं उनके सींग नहीं होते। नेक्स्ट हमारे पास है which one is the fuse cyclic aromatic compound, इनमें से कौन सा जो है वो साइक्लिक एरोमेटिक कंपाउंड और फ्यूज्ड है। नेफ्थालिन और फि-, फिनेंथ्रीन का स्ट्रक्चर आपने देखा हुआ है, ये देखें नेफ्थालिन, एंथ्रासिन और फिनेंथ्रीन तीनों जो होते हैं इनके रिंग आपस में फ्यूज्ड होते हैं। लेकिन जो हमारे पास ऑप्शन दी हुई है डाईफिनाइल मीथेन, डाईफिनाइल का मतलब ये है कि दो बेंजीन रिंग अलग से होंगे और दोनों के दरमियान जो है मीथेन अटैच होगी, तो ये हमारे पास फ्यूज्ड एरोमेटिक कंपाउंड नहीं होंगे, तो हमारे पास राइट ऑप्शन क्या हो जाएगी? डेल्टा, यानी नेफ्थालिन और anthracene, both alpha and Charlie. Next question हमारे पास है ओजोनोलाइसिस ऑफ बेंजीन गिव्स, कि जब बेंजीन की ओजोनोलाइसिस करवाते हैं तो हमारे पास क्या प्रोडक्ट बनती है। ये आपका बुक का रिएक्शन है कि जब आप बेंजीन की ओजोनोलाइसिस करवाते हैं तो आपके पास बेंजीन ट्राई ओजोनाइड बनता है और उसके बाद आपके पास थ्री मोल्स ऑफ ग्लाइऑक्सल बन जाते हैं। तो हमारे पास प्रोडक्ट क्या होती है, glyoxal. Right option is Charlie. Next question हमारे पास है weight of a body at centre of earth is, कि अर्थ के सेंटर पर किसी बॉडी का जो है वो वेट क्या होगा। आपको पता है अर्थ के सेंटर पे हमारे पास जी की वैल्यू यानी ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की वैल्यू हमारे पास ज़ीरो होती है, वेट हमारे पास होता है एम जी। जब आपके पास जी की वैल्यू ही ज़ीरो है तो आपकी जो वेट है बॉडी का वो भी ज़ीरो होगा। Right option is beta. Next question हमारे पास है which of the following animal is macrophages, कि इनमें से कौन सा जो है वो मैक्रोफेजेस है। मैक्रोफेजेस किसे कहते हैं, जो लार्ज फूड पार्टिकल को जो है वो डाइजेस्ट करता है, जो अपने अंदर लेके जाता है। हमारे पास इनमें से वो, वो वाला जो ऑर्गेनिज्म है वो हमारे पास अमीबा है। हमारे पास जो बाकी ऑप्शन है मॉस्किटो, आपको प-, आपको पता है वो तो छोटे, वो तो, अ, ब्लड जो है यानी वो लिक्विड फॉर्म में अपनी फूड को लेता है, ब्लड को लेता है। उसके बाद हमारे पास अर्थवर्म है, अर्थवर्म हमारे पास जो है वो सोइल को खाते हैं, मिट्टी को खाते हैं, तो वो तो छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं। उसके अलावा हमारे पास हाइड्रा जो होता है ये हमारे पास स्मॉल मेटाजोन्स वगैरह को खाता है, यानी एनालिड्स को, छोटे छोटे पार्टिकल्स को खाता है। जो अमीबा होता है हमारे पास वो लार्ज फूड पार्टिकल्स को जो है वो अपने अंदर इंजेस्ट करता है, इसे हम लोग मैक्रोफेज कहते हैं। Right option is delta. Next question हमारे पास है which one of the following is polymer, कि इनमें से कौन सा पॉलीमर है। ग्लूकोज और फ्रुक्टोज आपको पता है मोनोमर्स हैं, और माल्टोज और सुक्रोज जो है ये पॉलीमर है। सुक्रोज जो होता है वो ग्लूकोज और फ्रुक्टोज के मिलने से बनता है, और जो आपका माल्टोज होता है वो दो ग्लूकोज मॉलिक्यूल से मिलके बना होता है, यानी ये दोनों जो हैं वो पॉलीमर हैं। Right option is delta. Next question हमारे पास है plant food is stored in, क्या प्लांट जो अपनी फूड को कहाँ पे स्टोर करता है। क्लोरोप्लास्ट आपको पता है उसके अंदर फोटोसिंथेसिस होती है, उसके अंदर उसकी फूड सिंथेसाइज होती है। क्रोमोप्लास्ट का फंक्शन ये होता है कि वो, अ, लीव्स को या फ्लावर वगैरह को, पेटल्स को कलर प्रोवाइड करता है। और जो ल्यूकोप्लास्ट होता है आपका अंडरग्राउंड पार्ट जो होता है, इसमें आप जो प्लांट है वो फूड स्टोर करता है। राइट ऑप्शन is Charlie. ये सिंपल बुक लाइन है आपकी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है ब्लड प्रेशर is high, इनके इन किसके अंदर ब्लड प्रेशर जो है वो सबसे हाई, हाई होगा। ये आपकी बुक में ग्राफ दिया हुआ है कि एओर्टा के अंदर ब्लड प्रेशर सबसे हाई है, फिर आर्टीरियोल्स, फिर उसके बाद कैपिलरीज में, अ, चेंजिंग डिक्रीजिंग ब्लड प्रेशर, तो उसके बाद वे-, वेन्यूल्स, फिर वेन्स और फिर वेना कैवा। यहाँ पे उसने हाईएस्ट का पूछा हुआ है, तो हमारे पास राइट ऑप्शन क्या होगा, एओर्टा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है in females testosterone is produced by, कि फीमेल्स के अंदर टेस्टोस्टेरोन जो होता है वो कहाँ से प्रोड्यूस होता है। आपका जो एड्रीनल मेडुला होता है वो हमारे पास एपिनेफ्रिन और नॉन एपिनेफ्रिन जैसे हार्मोन्स को जब वो रिलीज करता है, जो आपका एड्रीनल कॉर्टेक्स होता है वहाँ से एंड्रोजन्स जो होते हैं वो, अ, मेल और फीमेल दोनों में बनते हैं एड्रीनल कॉर्टेक्स से। तो जो हमारे पास टेस्टोस्टेरोन है ये एंड्रोजन हार्मोन है, तो हमारे पास राइट ऑप्शन क्या आ जाएगी, एड्रीनल कॉर्टेक्स यानी अल्फा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है the living system works in dash condition. Bio का एमसीक्यूज है कि लिविंग सिस्टम हमारे पास किस कंडीशन पे वर्क करता है। आपको पता है कि हमारा जो इंटरनल बॉडी टेम्परेचर है वो मेंटेन होता है थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस पे। तो हमारे पास जो है ये इस पे कौन सी कंडीशन अप्लाई होगी? आइसोथर्मल, यानी जिसमें टेम्परेचर कांस्टेंट रहे। Right option is alpha. Next question हमारे पास, pili are found in certain species of gram positive bacteria, gram negative bacteria, या बोथ। आपको पता है जो पिलाई होते हैं वो एक्सक्लूसिवली हमारे पास ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया पे प्रेजेंट होते हैं, लेकिन कुछ ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में भी ये प्रेजेंट होते हैं। तो हमारे पास यहाँ अप्रोप्रिएट आंसर जो होगा चार्ली होगा, यानी बोथ अल्फा एंड बीटा के दोनों में ये प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, the speed of nerve impulse is 20 times faster in myelinated neuron due to. हमारे पास जो नॉर्मल स्पीड होती है वो 100 मीटर पर सेकंड होती है, लेकिन जो हमारे पास साल्टेटरी इम्पल्स होती है उसकी स्पीड हमारे पास 120 मीटर पर सेकंड होती है, यानी उसकी स्पीड जो है वो नॉर्मल से 20 मीटर 20 टाइम्स जो है वो ज़्यादा होती है। इसको हम लोग कहते हैं saltatory conduction. Right option is alpha. Next question हमारे पास है, how many molecules are present in 2.1 mole of carbon dioxide. आपको नंबर ऑफ मोल्स दिए हुए हैं और आपने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स फाइंड करने हैं। नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स फाइंड करने का फॉर्मूला आपके पास होता है number of moles into Avogadro number. आप 2.1 को 6.02 मल्टीप्लाई बाय 10 की पावर 23 से मल्टीप्लाई करें तो आपके पास आंसर आएगा twelve point four, twelve point six four two into ten की पावर 23। अब ये हमारे पास ऑप्शन नहीं है, हम लोग पॉइंट को राइट साइड लेफ्ट साइड पे मूव करेंगे तो आ जाएगा 1.26 इंटू टेन की पावर 24। तो राइट ऑप्शन क्या बनेगी हमारे पास? अल्फा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, how many hydrogen bonds water molecule form with another water molecule. इसमें आपसे पूछा है कि एक वाटर मॉलिक्यूल दूसरे वाटर मॉलिक्यूल के साथ कितने हाइड्रोजन बॉन्ड्स बनाता है। इस क्वेश्चन में बहुत से बच्चे मिस्टेक करके आते हैं, मैं आपको नीचे इसको पहले एक्सप्लेन करके दिखाती हूँ। ये देखिए आपके पास सेंटर में एक वाटर मॉलिक्यूल है, ऑक्सीजन भी आपको पता है कि दो लोन पेयर होते हैं और आपके पास हाइड्रोजन है साइड्स पे दो। हाइड्रोजन बॉन्डिंग के लिए हमारे पास कंडीशन क्या होती है कि जो हमारे पास मॉलिक्यूल है उसके पास लोन पेयर होना ज़रूरी है और हाइड्रोजन होना ज़रूरी है। अब जो एक हाइड्रोजन है वाटर का, उसके साथ एक और वाटर मॉलिक्यूल का ऑक्सीजन अटैच करके हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकता है। इसी तरह दूसरे हाइड्रोजन के साथ भी एक और वाटर मॉलिक्यूल अपने ऑक्सीजन के थ्रू वाटर, अ, हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएगा। ये हो गए दो हाइड्रोजन बॉन्ड्स। अब ऑक्सीजन के ऊपर दो लोन पेयर है तो दो वाटर मॉलिक्यूल्स अपने हाइड्रोजन अटैच करके इस ऑक्सीजन के लोन पेयर के साथ, अ, हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकते हैं। तो टोटल हमारे पास बॉन्ड कितने हो जाएंगे? 4 हाइड्रोजन बॉन्ड्स। दो हाइड्रोजन बॉन्ड्स हमारे लोन पेयर की वजह से बन रहे होंगे और दो हाइड्रोजन बॉन्ड्स हमारे हाइड्रोजन एटम्स की वजह से बन रहे होंगे। Right option is delta. Next question हमारे पास है नियोपेंटाइल हेलाइड। इसके नियोपेंटाइल हेलाइड हमारे पास क्या होती है? नियोपेंटाइल हेलाइड का पहले हम लोग स्ट्रक्चर देख लेते हैं कि स्ट्रक्चर किस तरह से होता है। अब ये, ये देखें C H three C, C H three, C H three, इसके साथ सी एच टू अटैच और राइट साइड पे हमारे पास क्लोराइड आयन अटैच होगा। अब जिस कार्बन के साथ क्लोराइड आयन अटैच है वो डायरेक्टली कितने कार्बन एटम्स के साथ अटैच है? एक के साथ। तो ये हमारे पास क्या होगा? Primary alkyl halide. Neopentyl halide हमारे पास प्राइमरी अल्काइल हेलाइड होती है। Right option is alpha. Next question हमारे पास है Avogadro's constant is the number of.
कि इनमें से इनमें से कौन सी ऑप्शन जो है वो एवोगैड्रो नंबर के इक्वल आएगी। अब इनमें से जो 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 इन ऑप्शंस में से जो क्वांटिटी वन मोल के इक्वल होगी वो एवोगैड्रो नंबर के इक्वल होगी। हम लोग नीचे देखते हैं atoms in one gram of helium. हम लोग नंबर ऑफ मोल इसके देखते हैं, मैस वन ग्राम हीलियम का मोलर मैस हमारे पास क्या होगा, फोर तो हमारे पास यहाँ मोल्स क्या आ रहे हैं जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव, ये ऑप्शन नहीं हो सकता क्योंकि आपको पता है कि एवोगैड एक मोल के अंदर एवोगैड्रो नंबर ऑफ पार्टिकल्स होते हैं, तो हमने वो वाला ऑप्शन देखना है जिसके अंदर वन मोल हो। नेक्स्ट बीटा ऑप्शन हमारे पास है twenty four gram of magnesium, इसके नंबर ऑफ मोल्स देखें ट्वेंटी फोर, मैग्नीशियम का मोलर मैस भी ट्वेंटी फोर, तो इसके नंबर ऑफ मोल्स हमारे पास क्या है वन, तो इसमें इसमें एवोगैड्रोस नंबर के, के इक्वल पार्टिकल होंगे यानी six point zero two ten into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, तो हमारे पास राइट ऑप्शन क्या आ जाएगी, बीटा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है the word protein is derived from, के वर्ड प्रोटीन जो है वो किस लैंग्वेज से डिराइव किया, ये ग्रीक वर्ड है, ये ग्रीक वर्ड प्रोटियोस से डिराइव किया गया था जिसका मतलब है primary importance. Right option is beta. Next question हमारे पास है which of the following is true about ATP की, इनमें से कौन सी चीज़ जो है एटीपी के बारे में ट्रू है कि एटीपी एक एंजाइम है। एटीपी आपको पता है करेंसी ऑफ सेल होती है, is organic part of enzyme, is prosthetic part of an enzyme, it is coenzyme. ये हमारे पास रिएक्शंस में एज अ को एंजाइम यूज होता है जिसे हम लोग मॉलिक्यूलर यूनिट ऑफ करेंसी भी कहते हैं। तो राइट ऑप्शन हमारे पास क्या आ जाएगी, डेल्टा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है ही डैश टू स्कूल। इंग्लिश के बहुत सिंपल एमसीक्यूज आ रहे हैं। ही डैश टू स्कूल, आपके पास फ्यूचर का टेंस पूछा हुआ है नीचे, विल गो, विल के साथ आपको पता है हम लोग फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं, तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, he will go to school. Right option is alpha. Next question हमारे पास है which transition element is mostly used in industries, के इंडस्ट्रीज में कौन सा ट्रांजिशन एलिमेंट जो है वो सबसे ज़्यादा यूज होता है। इस क्वेश्चन को आप जनरल सेंस से भी सॉल्व कर सकते थे कि अगर आपको नहीं पता कि कौन सा ट्रांजिशन एलिमेंट यूज होता है तो आप नीचे ऑप्शंस में देखें आपके पास ट्रांजिशन एलिमेंट दिया ही एक हुआ है, बाकी आपके पास मैग्नीशियम और कैल्शियम जो है हमारे पास एस ब्लॉक के एलिमेंट है सेकंड ग्रुप में, जो हमारे पास बीटा ऑप्शन है वो कार्बन है, वो जो हमारे पास फोर्थ ग्रुप का एलिमेंट है पी ब्लॉक में, तो हमारे पास यहाँ पे ट्रांजिशन एलिमेंट की ऑप्शन ही एक आयरन दी हुई है, तो राइट ऑप्शन हमारे पास डेल्टा ही होना था। लेकिन वैसे भी आप ये बात याद रखें जो हमारे पास आयरन है वो सबसे ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ में यूज़ होता है। Right option is delta. Next question हमारे पास है papillary muscle papillary muscle extensions are responsible for, कि पेपिलरी पेपिलरी मसल एक्सटेंशंस जो होती हैं, पेपिलरी मसल एक्सटेंशंस हमारे पास क्या होती हैं, कॉर्डिया टेंडिनी, वो किस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, बाइकस्पिड कॉन्ट्रैक्शन, ट्राइकस्पिड कॉन्ट्रैक्शन या मिट्रल कॉन्ट्रैक्शन। अब आप देखें कि आपके पास जो कॉर्डिया टेंडिनी होते हैं वो कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, हमारे पास वेंट्रिकल्स में प्रेजेंट होते हैं।
लेफ्ट और राइट दोनों वेंट्रिकल्स में। जो हमारे पास राइट वेंट्रिकल और राइट एट्रियम के दरमियान हमारे पास ट्राइकस्पिड वॉल्व होता है और लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के दरमियान हमारे पास बाइकस्पिड वॉल्व होता है। तो ये जो हमारे पास कॉर्डियल टेंडिनी होंगे ये बाइकस्पिड कॉन्ट्रैक्शन और ट्राइकस्पिड कॉन्ट्रैक्शन दोनों में इन्वॉल्व होंगे। और तीसरा हमारे पास ऑप्शन है mitral contraction. Mitral mitral valve जो होते हैं वो आप लोग बाइकस्पिड वॉल्व को ही कहते हैं, क्यों, क्योंकि इसकी इसकी जो शेप होती है वो मिट्रल जैसी होती है, इसलिए हम लोग इसे बाइकस्पिड वॉल्व को हम लोग मिट्रल वॉल्व भी कहते हैं। तो हमारे पास मिट्रल कॉन्ट्रैक्शन और बाइकस्पिड कॉन्ट्रैक्शन हमारे पास सेम ही होती है, तो राइट ऑप्शन हमारे पास क्या आ जाएगी, डेल्टा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, अब mother is busy in cooking, ये लॉजिकल रीजनिंग का हमारे पास क्वेश्चन है कि वो is cooking in the smoky kitchen but her baby is crying, what's true about it. कि एक माँ जो है वो किचन स्मोकी किचन में कुकिंग कर रही है तो क्या, बट उसके लेकिन उसका बच्चा रो रहा है, तो क्या इसके बारे में ट्रू होगा। पहली ऑप्शन थी हमारे पास mother should leave the kitchen, food will be spoiled in her absence, baby must be with him in kitchen, she must leave kitchen for baby. अब आप एक चीज़ को देखें, पहले तो हम लोग अपनी चार्ली ऑप्शन को देखते हैं, baby must be with him in the kitchen. आपको ऊपर स्टेटमेंट में कहा है कि स्मोकी किचन है, बेबी का वहाँ पे आना सेफ नहीं है, तो बेबी को वहाँ पे नहीं लेके जा सकती। दूसरी हमारे पास है food will be spoiled in her absence, ज़रूरी नहीं है कि खाना जो है उसकी गैर मौजूदगी में ख़राब हो जाएगा, हो सकता है वो प्रॉपर अपनी प्रिकॉशंस करके जाए। नेक्स्ट ऑप्शन हमारे पास है mother should leave the kitchen, कि मदर को जो है वो किचन छोड़ देना चाहिए। और डेल्टा ऑप्शन हमारे पास है she must leave kitchen for baby, उसे बच्चे के लिए किचन छोड़ देना चाहिए। तो इन दोनों में से हमारे पास ज़्यादा अप्रोप्रिएट स्टेटमेंट जो होगी वो डेल्टा वाली होगी, क्योंकि उसमें पर्पस जो है वो स्पेसिफाई कर दिया कि उसे बच्चे के लिए किचन को छोड़ देना चाहिए। तो राइट ऑप्शन हमारे पास क्या हो जाएगी, डेल्टा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है if there is German ox in animal farm, ये भी लॉजिकल रीजनिंग का क्वेश्चन है और बिल्कुल उस पहले डोंकी जैसे क्वेश्चन की तरह ही, इसमें सिर्फ आपने स्टेटमेंट से ही आपको आंसर मिल जाएगा अपना कि अगर, अ, जर्मन ऑक्स है एनिमल फार्म में और पाकिस्तान इसका दूध यूज़ कर रहा है विदाउट पेमेंट विदाउट पोजेशन, तो हमारे पास क्या करेक्ट है, it's legal, ये कानूनी है, Pakistan pays for the milk, German give donation, Pakistan is caring for that German animal या नन। अब आप देखें कि बात इसने ऑक्स की की है, ऑक्स तो हमारे पास दूध ही नहीं देता, ये तो मेल है, तो हमारे पास इसमें ऑप्शन क्या आ जाएगी, डेल्टा, सॉरी ई वाली ऑप्शन हमारे पास आ जाएगी, यानी नन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है pathogen inside cell is killed by, cell के अंदर जो पैथोजन्स होते हैं उन्हें कौन किल करता है। यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज हो रहे थे एंटीबॉडीज़ के ऑप्शन में। जो एंटीबॉडीज़ होती हैं वो उसकी ग्रोथ को इनहिबिट करती हैं लेकिन वो उसे किल नहीं करती। जो पैथोजन्स होते हैं उन्हें इंटरफेरॉन जो होते हैं वो किल करता है। Right option is beta. Next question हमारे पास है Hund's rule is applicable to, Hund's rule जो है वो किस पे एप्लीकेबल है, कार्बन, ऑक्सीजन, नाइ-, नाइट्रोजन, नियॉन, इन सब की जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं तो हम लोग हंड्स रूल को फॉलो करते हैं। राइट ऑप्शन is ई, यानी all of these. Next question हमारे पास है what is the intermediate part of respiratory system.
Between pharynx and trachea, कि फेरिंग्स और ट्रेकिया के दरमियान हमारा जो पार्ट होता है वो कौन सा होता है। ऊपर आपके पास फेरिंग्स, नीचे ट्रेकिया, दरमियान में आपके पास जो स्ट्रक्चर होती है वो होती है लेरिंग्स। लेरिंग्स यानी वॉइस बॉक्स। इसमें कुछ स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो रहे थे ग्लॉटिस के ऑप्शन में कि हम लोग ग्लॉटिस क्यों नहीं लिख सकते। पहली बात तो ये कि ग्लॉटिस एक स्ट्रक्चर नहीं है, एक पार्ट नहीं है, ये सिर्फ एक ओपनिंग है। ये ओपनिंग किसकी होती है? लेरिंग्स की, यानी वॉइस बॉक्स की ओपनिंग। उसने स्टेटमेंट में हमसे पार्ट का पूछा है तो हम लोग इसे कंसीडर नहीं करेंगे। दूसरी वजह कि जो उसने पूछा है कि फेरिंग्स और ट्रेकिया के दरमियान जो है इंटरमीडिएट पार्ट आपने उसको बताना है, जबकि ग्लॉटिस जो होता है आपका वो फेरिंग्स और लेरिंग्स के दरमियान वाली जो है ओपनिंग, ये वो स्ट्रक्चर है। अगर हम लोग इसे स्ट्रक्चर कंसीडर भी कर लें तो ये फेरिंग्स और लेरिंग्स के दरमियान में, यानी लेरिंग्स का जो अपर एंड है उस ओपनिंग को हम लोग ग्लोटिस कह रहे हैं ना, तो फेरिंग्स और लेरिंग्स के दरमियान की ये ओपनिंग होगी। फेरिंग्स और ट्रेकिया के दरमियान हमारे पास वॉइस बॉक्स यानी लेरिंग्स होगा। Right option is, right option हमारे पास आ जाएगी बीटा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है how many calcium ions diffuse across pre synaptic membrane at a time. ये कुछ क्वेश्चंस अब ऐसे हैं कि जो पता नहीं PMC ने कहाँ से दिए हैं। मैंने फेडरल की बुक, पीटीबी, केपी के तीनों बुक्स चेक की हैं, मुझे कुछ क्वेश्चंस वहाँ नहीं मिले। शायद बलूचिस्तान की बुक से या पता नहीं कहाँ से उन्होंने उठा के दिए हुए हैं क्वेश्चंस कि कितने कैल्शियम आयन जो है वो प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन को क्रॉस करते हैं एट अ टाइम। वो हमारे पास हंड्रेड टू टू हंड्रेड होते हैं। Right option is Charlie. Next question हमारे पास है which one is not the secretion of duodenum. इसमें भी कुछ दो हमारे पास जो ऑप्शन हैं वो हमारी बुक में डिस्कस की हैं, लेकिन बाकी जो चार्ली और डेल्टा हैं वो नहीं है। म्यूकस का आपको पता है कि हमारा जो पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो म्यूकस सिक्रीट करता है। सिक्रीटिन भी आपको पता है कि ड्यूडनम के जो एस सेल्स होते हैं वो सिक्रीटिन को सिक्रीट करते हैं। उसके बाद हमारे पास ऑप्शन थी बिलिवर्डिन, हीम की जब ब्रेकडाउन होती है स्प्लीन में तो तब ये प्रोड्यूस होता है। नेक्स्ट हमारे पास था कोलिसिस्टोकाइनिन। कोलिसिस्टोकाइनिन जो होता है ये गट हार्मोन होता है जो मील के बाद रिलीज होता है, जो डाइजेशन में हेल्प करता है। ये भी ड्यूडेनम सिक्रीट करती है। उसने हमसे पूछा था कि कौन सिक्रीट, कौन सी जो है उसकी सिक्रीशन नहीं है, तो हमारे पास आएगी चार्ली जो स्प्लीन में सिक्रीट होती है। Right option is Charlie. Next question हमारे पास है node of Ranvier is also known as, के नोड ऑफ रेनवायर को हम लोग क्या कहते हैं। इसमें हमारे पास ऑप्शन है myelin sheath, neurofibril node, myofibril node. इनको हम लोग माइलिन नोड्स भी कहते हैं और न्यूरोफिब्रिल नोड भी कहते हैं। अब यहाँ हमारे पास माइलिन नोड नहीं, माइलिन शीट का वर्ड यूज़ हुआ है, तो हमारे पास यहाँ प्रेफरेबल आंसर होगा neurofibril node. Right option is beta. Next question हमारे पास है two ribosomal units are attach to each other when magnesium ion concentration reach to, कि दो राइबोसोमल यूनिट्स जो हैं आपस में अटैच करते हैं जब मैग्नीशियम आयन की कंसंट्रेशन क्या हो, इसकी कंसंट्रेशन की जो वैल्यू हमारे पास होती है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन होती है, लेकिन यहाँ पे मोस्ट क्लोज हम लोग ऑप्शन देखें तो वो अल्फा बनेगी यानी zero point zero zero two.
Right option is alpha. Next question हमारे पास है Ohm's law is applicable to Ohm law किसको किस पे एप्लीकेबल होता है? सेमीकंडक्टर्स पे तो एप्लीकेबल नहीं होता। करंट्स पे या रजिस्टर्स पे, यहाँ पे हम लोग अप्रोप्रिएट ऑप्शन देखें तो हमारे पास रजिस्टर ही बनेगी। Right option is Charlie. Next question हमारे पास था when male and female gametes combine, जब मेल और फीमेल गैमीट्स कंबाइन करेंगे तो हमारे पास क्या होगा? इसकी ऑप्शन, बाकी ऑप्शंस बच्चे को याद नहीं थी, लेकिन ये हमारे पास जनरली एक क्वेश्चन था कि वो फर्टिलाइजेशन होती है, तो हमारे पास करेक्ट ऑप्शन यही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है how many chances of mother to birth son और डॉटर, कि बेटा या बेटी पैदा होने के चांसेस की रेशो क्या होती है? हमारे पास फिफ्टी परसेंट चांस ये होता है कि बेटा पैदा होगा, फिफ्टी ही चांस होता है कि बेटी पैदा होगी। तो हमारे पास आ, आएगा वन रेशो वन की इन दोनों की रेशो सेम होती है। Right option is Charlie. Next question हमारे पास है earth dash around the sun move moves moved. PMC के जो इंग्लिश के एमसीक्यूज उनको देख के लगता है कि आपको टेंसेस पे अच्छी ग्रिप होनी चाहिए, क्योंकि मोस्टली एमसीक्यूज जो है आपसे टेंसेस के बारे में पूछे गए हुए हैं। अर्थ जो है वो सिंगुलर है तो हमारे पास आएगा moves around the sun, right option is beta. Question हमारे पास है the light we are seeing जो कि जो लाइट हम लोग देख रहे हैं वो कौन सी है? आ, मतलब ऑब्वियस सी बात है कि जो देख रहे हैं वो विजिबल है, बाकी जो हम लोग नहीं देख सकते वो कोई भी हो सकती है, अल्ट्रा वायलेट भी हो सकती है, इंफ्रारेड भी हो सकती है। यहाँ पे हमारे पास राइट ऑप्शन आ जाएगी अल्फा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है how clouds are form, के क्लाउड्स किस तरह से बनते हैं। इसकी दो ही ऑप्शंस बच्चे को याद थी। क्लाउड्स की फॉर्मेशन जो है कि जनरल कॉन्सेप्ट है कि जब आपकी इवेपोरेशन होती है किसी भी चीज़ की, वाटर जो ड्रॉपलेट्स आपके जब एटमॉस्फेयर में जाते हैं तो वो क्लाउड्स की वो क्लाउड्स के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। अब इवेपोरेशन आपका मेन प्रोसेस जो है, आपका जो मेन आंसर आना था वो इवेपोरेशन की बेस पे आना था। इवेपोरेशन कब होती है? Water absorb heat due to sun. जब सन की रेज पड़ती है हीट की वजह से जो होती है वाटर की इवेपोरेशन होती है, वाटर हीट एब्जॉर्ब करता है और वो वेपर की फॉर्म में एटमॉस्फेयर में चला जाता है। तो हमारे पास ऑप्शन आनी थी water absorb heat due to sun के जब वाटर जो हीट है उसको एब्जॉर्ब करता है वो एटमॉस्फेयर में जाता है तो वही वेपर जो हमारे क्लाउड में कन्वर्ट हो जाते हैं। Right option is alpha. Next question हमारे पास है when we cut a tree it produce water in cut region due to, कि जब आप किसी दरख्त को काटते हैं तो उसके जो कट वाला रीजन होता है उसके ऊपर हमें वाटर ड्रॉपलेट्स नज़र आते हैं, वो हमारे पास रूट प्रेशर की वजह से होते हैं। Right option is beta. Next question हमारे पास है मोर्टेलिटी रेट ऑफ टेटनस। इसके टेटनस के केस में हमारे पास मोर्टेलिटी रेट क्या होता है? ये हमारी पीटीबी की बुक लाइन है कि टेटनस के केस में हमारे पास मोर्टेलिटी रेट जो होता है वो फोर्टी परसेंट होता है। Right option is Charlie. Next question हमारे पास है bacteria live in intestine and produce vitamin K belong to, के इंटेस्टाइन में रहने वाले बैक्टीरिया जो विटामिन के प्रोड्यूस करते हैं वो किस वो किस ग्रुप से बिलोंग करते हैं? वो हमारे पास रॉड शेप बैक्टीरिया होते हैं जिन्हें हम लोग बेसिलाई भी कह सकते हैं। राइट ऑप्शन हमारे पास क्या हो जाएगी? बीटा। आज का टेस्ट मैंने आपके साथ डिस्कस कर दिया। किसी भी एमसीक्यूज़ में कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली अपडेट्स आप तक पहुँचती रहें। अल्लाह हाफिज़।